Hello friends, I am Yogita, welcome back to YouTube channel economics aasaan hai। Guys, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Macroeconomics का chapter number six, banking, commercial bank and the central bank. So guys, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे commercial bank के बारे में और वो क्या-क्या फंक्शंस परफॉर्म करता है उसके बारे में डिटेल में देखेंगे। सो गाइस, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास commercial bank. अगर हम बात करें commercial bank की, तो commercial bank क्या है? Primary unit of Indian banking system. कि हमारे जो इंडिया का banking सिस्टम है उसकी प्राइमरी यूनिट क्या है? commercial bank है। commercial bank है क्या? Commercial bank it is an institution. Commercial bank क्या एक इंस्टीट्यूशन है which performs the function of, जो क्या करता है, कुछ फंक्शंस परफॉर्म करता है। क्या क्या फंक्शंस परफॉर्म करता है? एक्सेप्टिंग deposit, हमारे deposit को एक्सेप्ट करता है, ग्रांटिंग loans, loans ग्रांट करता है, एंड मेकिंग इन्वेस्टमेंट, कुछ इन्वेस्टमेंट्स करता है with the aim of earning profit. भाई इतने सारे फंक्शंस जो कर रहा है वो एक्सेप्टिंग deposit, ठीक है, ग्रांटिंग लोन, मेकिंग इन्वेस्टमेंट क्यों कर रहा है? क्योंकि उसका एम क्या है commercial bank का? profit अर्न करना, ठीक है। तो ये क्या है भाई commercial bank का? commercial bank क्या है? प्राइमरी यूनिट होता है इंडियन banking सिस्टम का और एक इंस्टीट्यूशन है जो क्या करता है, हमारे deposit को एक्सेप्ट करता है, लोन ग्रांट करता है। क्यों करता है? क्योंकि उसका मेन मोटिव क्या है? profit अर्न करना। एग्जाम्पल के लिए क्या हो गया? State bank of India SBI हो गया, पंजाब नेशनल बैंक पीएनबी हो गया, इलाहाबाद बैंक, कैनरा बैंक एसेट्रा, और भी बहुत सारे बैंक हैं, ठीक है। ये सारे क्या है? commercial bank हैं जो क्या करते हैं, हमारे deposit को एक्सेप्ट करते हैं और लोन ग्रांट करते हैं। मेन मोटिव क्या है इनका? profit अर्न करना। अब commercial bank को बोलते हैं it is a backbone of an economy. Economy के बैकबोन है commercial bank. क्यों हम ऐसा बोल रहे हैं? बेसिकली क्या है कि commercial bank क्या करता है, हाउस होल्ड से सेविंग क्या करता है, एक्सेप्ट करता है, deposit एक्सेप्ट करता है और उसी deposit को क्या करता है, आगे productiveSector फर्म्स को क्या कर देता है, लोन ग्रांट कर देता है। तो बेसिकली जो productiveSector है उस बोरोइंग्स का, उस लोन का क्या करते हैं, आगे इन्वेस्टमेंट करते हैं। इन्वेस्ट करेंगे तो क्या होगा, गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होगा, जीडीपी बढ़ेगी, जीडीपी बढ़ेगी तो इकोनॉमिक ग्रोथ होगी। इसलिए हम बोल सकते हैं कि commercial bank क्या है, इकोनॉमी की बैकबोन है, ठीक है। तो commercial bank बेसिकली क्या है, फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज है between HouseholdSector and productiveSector. कि HouseholdSector से क्या करेगा, सेविंग एक्सेप्ट करेगा commercial bank और उसी सेविंग को आगे क्या कर देगा, लैंड कर देगा productiveSector को, और productiveSector क्या करेगा, उसी लैंडिंग money को आगे इन्वेस्ट करेगा। इन्वेस्ट करेगा तो क्या होगा भाई, प्रोडक्शन बढ़ेगा, जीडीपी बढ़ेगी, इकोनॉमिक ग्रोथ होगी। तो इसलिए हम commercial bank को बैकबोन ऑफ एन इकोनॉमी बोल रहे हैं, ठीक है। तो commercial bank क्या है, फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज है between household and productiveSector.
अब बात करें the rate of interest at which commercial bank accept deposit, कि commercial bank जब हमसे deposit एक्सेप्ट करता है, जब हम अपनी सेविंग्स वगैरह deposit करते हैं बैंक में, तो जब commercial bank हमारी उस सेविंग्स को, हमारे deposit को एक्सेप्ट करता है तो कुछ Rateofinterest देता है हमें, तो उस Rateofinterest को क्या बोलते हैं, Borrowingrate बोलते हैं। क्यों Borrowingrate बोल रहे हैं? क्योंकि एक तरीके से बैंक ने क्या करा है, वो deposit हमसे बोरो करा है, ठीक है। Then the rate at which bank lend out their reserves to investors is called lendingrate. कि जब commercial bank क्या करता है, जिस Rateofinterest पर लैंड करता है money इन्वेस्टर्स को या productiveSectors को, उसको बोलते हैं lendingrate. क्यों? क्योंकि commercial bank क्या कर रहा है, money लैंड कर रहा है इसको, productiveSector या इन्वेस्टर्स को, ठीक है, इसको बोलेंगे lendingrate. तो अब commercial bank profit कैसे अर्न करता है, इसको ध्यान से समझो। बेसिकली जो profit अर्न करता है commercial bank उसको बोलते हैं हम spread, कि lendingrate में से जब मैं माइनस कर दूंगी Borrowingrate तो commercial bank का spread मतलब कि अर्निंग profit पता चल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल के लिए देखो कि हाउस होल्ड ने क्या करी, अपनी saving deposit करी, तो commercial bank ने वो deposit जो है वो एक्सेप्ट करा, मान लो 2% Rateofinterest पर, ठीक है, तो वो Borrowingrate क्या होगी हमारे परसेंट। अब commercial bank ने क्या करा, उस deposit को आगे फर्दर क्या कर दिया, लैंड कर दिया इन्वेस्टर्स को एट 8% Rateofinterest, ठीक है। अब ये lendingrate क्या हो गई, 8% हो गई। तो lendingrate क्या है, 8%, Borrowingrate क्या है, 2%, तो बीच का जो मार्जिन होगा वो profit होगा बैंक का। कितने परसेंट का profit होगा, 8 माइनस 2, 6% का profit होगा। तो ये क्या आ जाएगा, commercial bank का spread आ जाएगा, अर्निंग profit आ जाएगा। तो commercial bank का हमेशा क्या होगा, Borrowingrate क्या होगा, कम होगा as compare to lendingrate. Obvious ही बात है कि वो deposit जो एक्सेप्ट करेगा हाउस होल्ड से, उसे कम rate पर बोरो करेगा और आगे फर्दर हाई rate पर क्या कर देगा, उसको लैंड कर देगा। तो जो बीच का मार्जिन होगा वो क्या होगा, commercial bank का profit होगा। तो इसी तरीके से बेसिकली commercial bank क्या करता है, अर्न करता है profit. जो commercial bank की इनकम बेसिकली आती है वो यहीं से आती है, ठीक है। आता है functions of commercial bank. अब हमने देखा भी क्या क्या फंक्शंस परफॉर्म करता है commercial bank. एक तो deposit को एक्सेप्ट करता है, दूसरा लैंड करता है money को, ठीक है, ग्रांट करता है loans. तो प्राइमरी फंक्शन बेसिकली आज हम पढ़ेंगे, सेकेंडरी फंक्शन पढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्लास में। तो प्राइमरी फंक्शन बेसिकली दो प्राइमरी फंक्शन है commercial bank के, क्या, एक्सेप्टिंग deposit और एडवांसिंग लोन, ठीक है। एक तो deposit को एक्सेप्ट करेगा और एक लोन ग्रांट करेगा। सबसे पहले पढ़ते हैं हम एक्सेप्टिंग deposit. तो current account और demand deposit. Current account को ही हम demand deposit भी बोलते हैं। बेसिकली इसमें क्या होता है कि जब हम अपना money जो बेसिकली इसमें deposit करते हैं तो बैंक क्या होता है, repayable by the banks on demand, कि जब मैं डिमांड करूंगी, जब मैं विड्रॉ करना चाहती हूँ current account से, मैं विड्रॉ कर सकती हूँ। तो current account या demand deposit हम इसीलिए बोल रहे हैं कि जब मैं डिमांड करूँगी बैंक मुझे पैसा देगा, मैं कभी भी किसी भी टाइम विड्रॉ कर सकती हूँ money अपने करंट और demand deposit अकाउंट से।
देन आता है ये कौन करता है बेसिकली, कौन, अ, इस तरीके का अकाउंट ओपन कराता है, current account या demand deposit कौन कराता है? बिजनेसमैन। क्योंकि बिजनेस जो कर रहा है ऑब्वियसली बात है उसका रोज का काम है ट्रांजैक्शन करना, ठीक है। अब रोज का काम है ट्रांजैक्शन करना, तो वो कभी भी क्या कर सकता है, money को विड्रॉ कर सकता है। तो कभी भी जब वो डिमांड करेगा तो वो आसानी से इस अकाउंट से क्या कर सकता है, money को विड्रॉ कर सकता है। तो फॉर मेकिंग ट्रांजैक्शन बिजनेसमैन क्या करता है, अपना जो money है वो deposit करता है किसमें, current account या demand deposit में, कि यहाँ पर क्या होगा, वो कभी भी विड्रॉ कर सकता है money, बैंक क्या कर देगा, उसकी डिमांड पर उसे money दे देगा। देन आता है ड्रॉन बाय चेक। चेक से भी मैं कभी भी पैसा निकाल सकती हूँ, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि कुछ रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि भाई इतने टाइम से मैं विड्रॉ कर सकती हूँ, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। चेक से कभी भी कितनी भी बार मैं पैसा निकाल सकती हूँ अपने अकाउंट से। देन आता है bank not pay any interest. Obviously बात है बैंक क्यों इंटरेस्ट पे करेगा कि जब बिजनेसमैन क्या कर रहा है, बार बार रोज रोज ट्रांजैक्शन कर रहा है, विड्रॉ कर रहा है money, तो बैंक फर्दर उसको एज अ लोन तो ग्रांट कर नहीं पाएगा, अर्निंग होगी नहीं बैंक की, कोई प्रॉफिट अर्न होगा ही नहीं, तो बैंक क्यों इंटरेस्ट पे करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कोई बैंक इंटरेस्ट पे नहीं करता, जबकि बैंक क्या करता है, इम्पोज करता है सर्विसेज चार्जेस कि हम तुम्हारा deposit जो है मेंटेन कर रहे हैं, ठीक है। तो वो क्या करता है, सर्विसेज चार्जेस बेसिकली लेता है जो भी इस अकाउंट को ओपन करता है, current account या demand deposit, ठीक है। देन आता है फिक्स्ड या time deposit. अब fixed deposit एफडी तो सबने सुना ही होगा। अब fixed deposit बेसिकली क्या है, the amount is deposit with the bank for a fixed period of time, कि एक फिक्स्ड पीरियड ऑफ टाइम के लिए मैं क्या करती हूँ, अमाउंट को deposit कर देती हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक साल के लिए अपना अमाउंट क्या कर दिया, deposit कर दिया, एफडी करा ली, ठीक है। अब मैंने एफडी करा ली तो नॉट चेकेबल फैसिलिटी, ये नहीं है कि चेक से कभी भी पैसे निकाल सकते हो, नहीं, जब तक उस एफडी की मैच्योरिटी पीरियड नहीं हो जाता उससे पहले मैं पैसा नहीं निकाल सकती, कोई चेकेबल फैसिलिटी नहीं है। High rate of interest, FD लोग कराते ही क्यों, क्यों? क्योंकि इस पर इंटरेस्ट rate क्या मिलता है, ज़्यादा मिलता है। देन आता है saving deposit. जनरली हम saving deposit ही अकाउंट ओपन कराते हैं। अब इसमें क्या है, combined feature of both demand और fixed deposit, मतलब current account और fixed deposit अकाउंट के दोनों के फीचर्स इसमें होते हैं saving deposit में। इसमें क्या है, चेकेबल फैसिलिटी है, ठीक है, जैसे current account में चेकेबल फैसिलिटी थी वैसे ही सेविंग अकाउंट में भी चेकेबल फैसिलिटी है, बट current account में कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं थी, कितने भी नंबर ऑफ टाइम्स मैं विड्रॉ कर सकती थी money. बट यहाँ पर क्या है, रेस्ट्रिक्शंस हैं कि नंबर एंड अमाउंट, मतलब कितनी बार और कितना अमाउंट मैं निकाल सकती हूँ, विड्रॉ करा सकती हूँ, इस पर रेस्ट्रिक्शंस हैं, उससे ज़्यादा मैं नहीं कर सकती ट्रांजैक्शन, ठीक है। तो सेविंग अकाउंट में क्या होती है, रेस्ट्रिक्शंस होती हैं कि नंबर एंड अमाउंट जो विड्रॉ करते हैं उस पर, ठीक है। ऑब्वियसली बात है, क्यों रेस्ट्रिक्शंस करता है बैंक इस पर, क्यों? क्योंकि बैंक इस पर इंटरेस्ट rate देता है। अब अगर सारा पैसा हम विड्रॉ करते जाएंगे तो बैंक आगे फर्दर लोन प्रोवाइड कैसे करेगा, इन्वेस्टर्स को, profit अर्न कैसे करेगा, ठीक है। तो इसलिए बैंक क्या करता है, कुछ रेस्ट्रिक्शन लगा देता है, भाई इतने नंबर ऑफ टाइम और इतना अमाउंट ही निकाल सकते हो तुम, कि एक महीने में इतनी ट्रांजैक्शन ही कर सकते हो, ठीक है। तो इससे क्या होगा भाई, से-, जो commercial bank है वो भी अपना profit अर्न कर पाएगा और जो हमारा थोड़ा बहुत विड्रॉ करने का, अ, रिक्वायरमेंट है वो भी पूरी हो जाएगी, ठीक है। तो Rateofinterest मिलता है यहाँ पर, बट fixed deposit से कम मिलता है। क्यों? fixed deposit तो एक तरीके से deposit हो गया अमाउंट, एक साल तक मैं निकाल ही नहीं सकती, तो बैंक क्या करेगा, उसको आराम से एक साल के लिए किसी को भी लोन दे देगा, profit अर्न करेगा, इसलिए हाई Rateofinterest मिल रहा है। सेविंग अकाउंट में क्या है कि कुछ फिक्स अमाउंट में निकाल सकती हूँ, नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन कर सकती हूँ, और जो बाकी बच गया उसको क्या करेगा commercial bank, लोन दे देगा, profit अर्न करेगा, तो इसलिए वो लेस इंटरेस्ट पे करता है इस पर, और current account पे तो करता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें तो मैं कभी भी ऑन डिमांड पैसा निकाल रही हूँ, तो current account पे तो इंटरेस्ट मिलेगा ही नहीं, और क्या होगा, जबकि सर्विसेज चार्ज पे करना पड़ेगा मुझे बैंक को, ठीक है। अब सेकंड फंक्शन आता है एडवांसिंग लोन। लोन देता है भाई, ग्रांट करता है लोन commercial bank. सबसे पहला cash credit देता है। तो cash credit क्या है, basically loan given to borrower, loan देता है commercial bank बोरोवर्स को against the current asset, current asset के बदले में, ठीक है। कि फॉर एग्जांपल के लिए बोरोवर्स ने क्या करा, अपने current assets, basically current assets वो एसेट्स होते हैं जो बेसिकली क्या होते हैं, लिक्विड होते हैं, मतलब उनको हम ईजिली कन्वर्ट कर सकते हैं किसमें, कैश में। फॉर एग्जाम्पल के लिए शेयर हो गया, stock हो गया, बॉन्ड्स हो गए। तो commercial bank क्या करेगा, उन बोरोवर के कुछ शेयर हो गया या stock हो गया या बॉन्ड्स हो गया, वो रख लेगा और उसके अगेंस्ट क्या दे देगा, बोरोवर को लोन दे देगा। अब इसमें क्या होता है कि commercial bank क्या करता है, एक क्रेडिट लिमिट सैंक्शन कर देता है कि इतना क्रेडिट जो है मिल सकता है बोरोवर को, और उस अमाउंट को क्या कर देगा, उसके अकाउंट में क्रेडिट कर देगा। फॉर एग्जांपल कि उसने क्रेडिट लिमिट सैंक्शन करी कि 20 लाख रुपीस जो है वो बोरोवर्स को मिल जाएंगे, तो 20 लाख रुपीस क्या करेगा, वो बोरोवर्स के अकाउंट में डाल देगा। अब यहाँ पर क्या है, जो इंटरेस्ट देना पड़ेगा ना बोरोवर को, वो किस पर देना पड़ेगा, interest charge on amount actually withdrawn. अब यहाँ पर क्या है कि 20 लाख रुपीस उसके अकाउंट में डल गए, बट इंटरेस्ट बोरोवर को 20 लाख रुपीस पर नहीं देना, किस पर देना है कि जो एक्चुअल में अमाउंट विड्रॉ करेगा अकाउंट से borrower. For example 20 lakh rupees मेरे अकाउंट में आ गए थे, ठीक है, अब उसमें से मैंने 5 लाख रुपीज़ निकाल लिए, तो मेरे को जो इंटरेस्ट पे करना है वो 5 लाख रुपीज़ पर पे करना है, ना कि 20 लाख रुपीज़ पर। तो एक्चुअल में जो बोरोवर्स विड्रॉ करेगा उस पर क्या देगा, Rateofinterest देगा commercial bank को। क्लियर? देन आता है demand loan. Demand loan क्या होता है कि commercial bank लोन प्रोवाइड कर देता है, बट commercial bank जब भी डिमांड करेगा लोन की तो उसको पे करना पड़ेगा बोरोवर को, ठीक है। तो कभी भी रिकवरी कर सकता है लोन की commercial bank demand loan में। तो which can be recalled on demand by the bank at any time. किसी भी टाइम commercial bank बोल देगा कि भाई हमारा जो लोन का पैसा है वो वापस कर दो, कभी भी रिकवरी कर सकता है commercial bank अपने लोन की इन डिमांड लोन।
अब इस पे क्या होता है, जो इंटरेस्ट पे करेगा बोर वो एंटायर सम, मतलब पूरे सम पर क्या देगा, इंटरेस्ट देगा जितना भी उसने बोरो करा होगा money. देन आता है शॉर्ट टर्म लोन। ये शॉर्ट टर्म कुछ टाइम के लिए, basically short period of time के लिए लोन दिए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए PersonalLoan हो गया। अब commercial bank क्या कर रहा है, PersonalLoan देता है अगेंस्ट CollateralSecurity, कुछ CollateralSecurity के बदले। ऑब्वियसली बात है कि commercial bank अगर लोन दे रहा है, ठीक है, किसी भी बोरोवर्स को, और अगर वो मान लो रिकवरी नहीं हो पाती तो commercial bank का तो नुकसान हो जाएगा, और ऊपर से जिस भी डिपॉजिटर का, बेसिकली डिपॉजिटर का ही अमाउंट होता है वो, अब डिपॉजिटर को वो देना भी है, तो अब यहाँ पर क्या होगा कि कुछ सिक्योरिटी लेकर चलेगा commercial bank. क्या क्या सिक्योरिटी लेकर चलेगा? फॉर एग्जाम्पल वो क्या कर सकता है, एप्लीकेशन कर सकता है ज्वेलरी का। फॉर एग्जाम्पल गोल्ड के बदले लोन दे सकता है ना, गोल्ड रख लिया और उसके बदले क्या दे दिया, commercial bank ने लोन दे दिया। यहाँ पर क्या होता है कि commercial bank क्या कर लेता है, हाइपोथिकेशन कर लेता है ज्वेलरी का। ज्वेलरी फॉर एग्जाम्पल के लिए गोल्ड हो गया, गोल्ड के बदले लोन दे रहा है। अब यहाँ पे जो गोल्ड है ना बोरोवर का, उसका पोजेशन तो होता है गोल्ड पर, बट वो हाइपोथिकेशन मतलब गोल्ड किसके पास रहेगा, बैंक के पास रहेगा। अब बैंक क्या करेगा कि अगर फ्यूचर में बोरोवर्स उनका अमाउंट जो है दे नहीं पाता लोन का, तो क्या करेगा, उसको सेल करके बेसिकली पहले तो उससे पोजेशन लेगा और फिर उसको सेल करके क्या कर लेगा, अपना अमाउंट रिकवर कर लेगा। तो इसलिए बेसिकली CollateralSecurity ली जाती है कि फ्यूचर में अगर बोरोवर्स ना रिकवर कर पाए लोन तो फिर इसको सेल करके क्या करेगा, commercial bank रिकवर कर लेगा अपना अमाउंट, है ना। देन मॉर्गेज ऑफ हाउसेज, जब भी हम न्यू हाउसेज खरीदते हैं तो मॉर्गेज ऑफ हाउसेज का मतलब क्या है कि commercial bank जो है basically personal loan, house loan वगैरह देता है। अब यहाँ पे मॉर्गेज ऑफ हाउस का मतलब क्या है कि हमने क्या करा कि उस प्रॉपर्टी के कागज़ वगैरह के इसको दे देंगे commercial bank को, पोजेशन मेरे पास ही रहेगा, ठीक है, जिस बोरोवर ने वो प्रॉपर्टी खरीदी है पोजेशन तो उसके पास ही है, मतलब ओनर तो वही है, बट वो कागज़ जो होंगे वो एज आ किसके पास दे देगा, बैंक के पास। अब बैंक क्या करेगा भाई, अगर फ्यूचर में बोरोवर्स नहीं दे पाता है money को तो सबसे पहले अपना पोजेशन लेगा, उस पर अधिकार लेगा और फिर क्या करेगा, उसको सेल करके अपना अमाउंट रिकवर कर लेगा। तो CollateralSecurity बेसिकली इसलिए दी जाती है कि भाई कि अगर फ्यूचर में बोरोवर्स क्या कर पाए, लोन ना दे पाए, लोन का अमाउंट वापस ना दे पाए, रिकवरी ना हो पाए लोन की, तो commercial bank उनको सेल आउट करके अपना लोन का अमाउंट रिकवर कर लेगा। अब इंटरेस्ट पेमेंट जो होती है इस पर एंटायर सम पर होती है, जितना भी लोन ग्रांट करा गया उस पूरे सम पर देनी पड़ती है। सो गाइज आज हमने पढ़ा भाई commercial bank क्या होता है और उसके फंक्शन, बेसिकली प्राइमरी फंक्शन देखे हमने कि वो एक्सेप्ट करता है deposit को और एडवांस करता है लोन को। सो गाइज रिवाइज कर लेते हैं एक बार इसको कि commercial bank क्या होता है, प्राइमरी यूनिट होता है इंडियन banking सिस्टम का। commercial bank एक तरीका का इंस्टीट्यूशन है जो क्या करता है, deposit एक्सेप्ट करता है और लोन को ग्रांट करता है।
एग्जाम्पल के लिए एसबीआई हो गया, पीएनबी हो गया, इलाहाबाद हो गया, केनरा बैंक हो गया। और ये क्या है, बैकबोन है इकोनॉमी की। क्यों? क्योंकि इससे क्या होगा भाई, इन्वेस्टर्स जो है बोरोइंग्स लेंगे, इन्वेस्ट करेंगे पैसा, प्रोडक्शन बढ़ेगा, जीडीपी बढ़ेगी, इकोनॉमिक ग्रोथ होगी। तो commercial bank financial इंटरमीडिएट का काम करता है between household and productiveSector. तो जिस Rateofinterest पर commercial bank एक्सेप्ट करता है deposit को, उसको बोलते हैं हम Borrowingrate, और जिस Rateofinterest पर लैंड करता है money तो उसको बोलते हैं हम lendingrate। जो इनका डिफरेंस होता है lendingrate माइनस Borrowingrate, spread निकल के आता है commercial bank का कि बेसिकली कितना profit उन्होंने अर्न करा। फंक्शंस हमने देखे, प्राइमरी फंक्शन में एक्सेप्टिंग deposit कि अगर करंट या demand deposit अकाउंट है, बेसिकली बिजनेसमैन इसको ओपन कराता है क्योंकि उसका रोज का काम है ट्रांजैक्शंस करना, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, जब भी वो डिमांड करेगा उस टाइम बैंक को वो पैसा देना पड़ेगा, कभी भी विड्रॉ करा सकता है, चेकेबल फैसिलिटी है, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, कभी भी विड्रॉ करा सकता है, ठीक है। बैंक कोई पैसा नहीं देता जबकि बैंक सर्विसेज चार्जेस इम्पोज करता है। फिक्स्ड या time deposit में क्या होता है कि भाई हम जो अमाउंट है वो एक फिक्स पीरियड ऑफ टाइम के लिए deposit करा देते हैं, ठीक है। तो हाई Rateofinterest होता है, चेकेबल फैसिलिटी नहीं होती है इसमें। सेविंग अकाउंट में क्या है कि डिमांड और fixed deposit दोनों के फीचर्स होते हैं, मतलब यहाँ पे चेकेबल फैसिलिटी है बट रेस्ट्रिक्शन है नंबर एंड अमाउंट जो हम विड्रॉ करेंगे। और यहाँ पर क्या है, इंटरेस्ट rate मिलता है बट एफडी से कम मिलता है। एडवांसिंग लोन में क्या है, cash credit में क्या है कि हम लोन दे देते हैं, commercial bank बेसिकली लोन दे देता है अगेंस्ट Currentassets, share हो गया, bond हो गया, stock हो गया। अब यहाँ पर क्रेडिट लिमिट जो है वो सैंक्शन करके, अ, अमाउंट जो है क्रेडिट कर दिया जाता है उसके अकाउंट में, बट क्या होता है जितना वो एक्चुअल में विड्रॉ करेगा उस पर इंटरेस्ट देना पड़ेगा, एंटायर अमाउंट पर नहीं देना पड़ता। डिमांड लोन में क्या है कि commercial bank लोन तो दे देगा बट जब भी वो डिमांड करेगा तो पे बैक करना पड़ेगा उसी टाइम किसको, बोरोवर को। इंटरेस्ट जो है वो पूरे सम पर देता है बोरोवर। shorttermloans क्या है, short term loan प्रोवाइड करते हैं, personal loan हो गया, CollateralSecurity रखता है अपने पास, फॉर एग्जांपल ज्वेलरी हो गया, मॉर्गेज ऑफ हाउस हो गया, ठीक है। इंटरेस्ट पे जो करता है बोरोवर वो पूरे सम पर करता है। सो गाइज आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.